हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज रीजनिंग के वीडियो में हम देखने वाले हैं रीजनिंग के Top 200 क्वेश्चन सीरीज का पार्ट टू। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप देख लेना। इन Top 200 क्वेश्चन में मैं पूरी रीजनिंग कवर करने वाला हूं। अगर आपको चाहिए हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरीके से मैंने मैथ की और जीके के Online test की भी सीरीज स्टार्ट की है, उनके playlist के लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से जाके आप उन्हें देख सकते हैं। इन सभी एग्जाम के लिए RPF SI, constable, UP police, SSC GD, ALP CBT 2 के लिए वीडियोज इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो एक भी वीडियो को मिस मत करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को जल्दी से दबा दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को एक लाइक के साथ में, और प्लीज़ प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अपने सभी ग्रुप और अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और इस वीडियो के एंड में मैं आपसे कुछ रीजनिंग के क्वेश्चंस पूछूंगा, उनके आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है भाई, चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है सीरीज से। तो सीरीज के क्वेश्चंस कैसे करते हैं मैंने आपको बताया है। सीरीज को सबसे पहले देखते हैं कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में है या डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। अगर डिक्रीजिंग ऑर्डर में सीरीज है तो इसका मतलब या तो उसमें कुछ ना कुछ डिवाइड चल रहा है या फिर उसमें कुछ ना कुछ माइनस चल रहा है। अगर डिवाइड होता है तो सीरीज बहुत ही जल्दी से डिक्रीज हो जाती है, अगर माइनस चलता है तो सीरीज बहुत धीरे धीरे से डिक्रीज होती है। तो सीरीज बहुत धीरे धीरे से डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ माइनस चल रहा है। तो इस तरीके से सीरीज को सोचते हुए करेंगे तो बहुत ही जल्दी से और अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे आपके। तो इसमें मैंने डिफरेंस चेक किया 8 का है, इसमें डिफरेंस चेक किया 4 का है, इसमें डिफरेंस चेक किया 2 का है, इसमें डिफरेंस चेक किया 1 का है। इसका मतलब नेक्स्ट डिफरेंस कितने का होगा भाई, 0 का होगा। तो यहाँ पे आपका 33 राइट आंसर हो जाएगा। तो ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका मिक्स सीरीज का। भाई समझ में आ गया ना, देखिए हर एक क्वेश्चन के मैंने सॉल्यूशन भी दे रखे हैं, Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं टॉपिक स्टडी के टेलीग्राम चैनल से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई भी करके देख सकते हैं आप, ताकि आपको भी प्रैक्टिस हो जाए और क्वेश्चंस भी आपके हो जाएं। ठीक है, तो इसमें क्या चल रहा है, यहाँ पे मैंने आपको बताया था अगर आपको अल्फ़ाबेट के नंबर याद नहीं हैं तो याद करिए, अगर याद नहीं हो रहे हैं, अभी टाइम नहीं है, तो एक काम कर लीजिए, जब भी आप एग्जाम देने जाए ना तो वहाँ पे जो रफ शीट आपको मिलती है उसमें लिख लीजिए ए से एम तक, एम के नीचे एन और एन से जेड तक। इस तरीके से बहुत ही जल्दी जल्दी लिख लीजिएगा और उनके ऊपर नंबर डाल लीजिएगा 1 2 3 4, इस तरीके से नंबर डाल लीजिएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप नंबर डाल लेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन होंगे जो कि आपके डायरेक्ट यहाँ से बन जाएंगे, टाइम भी सेव हो जाएगा। जो सर रफ शीट मिलती है ना एग्जाम में, उसमें लिख लीजिएगा इसको। ठीक है, तो ये भी एक ट्रिक है, बहुत से बच्चे यहाँ पे क्वेश्चंस को गलत करके आ जाते हैं, तो गलत नहीं करके आना है, वैसे लिख लेना तो बहुत सारे हो जाएंगे। जैसे यही वाला क्वेश्चन है, अगर आपको पता है ए पहले नंबर पे आता है, ठीक है, और सी आपका तीसरे नंबर पे आता है, तो 3 और 1 4, बीच में 4 हो गया। ठीक है, पता है आपको अगर डी चौथे नंबर पे आता है और एफ आपका छठे नंबर पे आता है, तो 6 4 कितना हो गया 10, तो बीच में 10 लिख दिया। अगर आपको पता है जी सातवें नंबर पे आता है और आई आपका नौवें नंबर पे आता है, तो 9 और 7 16 हो जाएगा।
तो ये सीरीज इसमें चल रही है। अब ये तो मैंने आपको बता दिया, बट इसमें नेक्स्ट कौन से आएंगे ये भी तो पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे प्लस टू प्लस वन चल रहा है, प्लस टू प्लस वन चल रहा है, तो यहाँ पे प्लस टू और यहाँ पे नेक्स्ट प्लस वन चलेगा तो आई से क्या आएगा, जे आएगा, ठीक है। तो जे और फिर यहाँ पे नेक्स्ट प्लस टू करेंगे तो जे में प्लस टू करेंगे क्या हो जाएगा भाई, एल हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा जे एल, और जे आपका आता है कितने पे, दसवें पे, और एल आता है आपका बारहवें पे, तो दस और बारह कितना हो जाएगा बाईस, तो यहाँ पे आप बाईस लिख देंगे। तो क्या हो गया, जे बाईस और आपका एल, तो राइट आंसर जे एल बाईस हो जाएगा, सॉरी जे बाईस एल हो जाएगा। तो option A is the right answer. आशा करता हूँ कि क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो नीचे फटाफट कमेंट कर दी कर दिया करें, क्योंकि सीरीज स्टार्ट है तो इसमें नेक्स्ट वीडियो में कवर हो जाएंगे, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर समझ में आते रहे तो लाइक करते रहिएगा ताकि मुझे पता चल सके कि हाँ आपकी समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री भी एक सीरीज का क्वेश्चन है और ये लास्ट सीरीज का क्वेश्चन है इस वीडियो का, फिर नेक्स्ट दूसरे टाइप पे चलेंगे। हर एक टाइप के क्वेश्चन कवर कराऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा। यहाँ पे देखिए ये इस तरीके से ब्रेक करके कुछ सीरीज बनाई जा रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं सीरीज किस तरीके से चल रही है। यहाँ पे ए लिखा है, यहाँ पे सी लिखा है, यानी कि कितना चला है, प्लस टू चला है। आई ये वन लिखा है, यहाँ पे थ्री लिखा है, यानी कि यहाँ पे भी प्लस टू चला है। यहाँ पे जेड है, यहाँ पे एक्स है, इसका मतलब माइनस टू है, और यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स और यहाँ पे ट्वेंटी फोर, यानी कि माइनस टू है। तो अब मुझे पता चल गया यहाँ पे plus two, plus two, minus two और माइनस टू की सीरीज चल रही है, यानी कि पहले दो में तो आपका प्लस टू चलता है और लास्ट के दो में आपके माइनस टू चलता है, ठीक है भाई। वैसे आप इसमें देखेंगे तो प्लस टू हो जाएगा और थ्री में प्लस टू करेंगे फाइव हो जाएगा, एक्स में से माइनस टू करेंगे वी और ट्वेंटी फोर में से माइनस टू करेंगे तो ट्वेंटी टू। वैसे ही आप इसमें करेंगे तो प्लस टू करेंगे, ई में क्या बन जाएगा भाई, जी आ जाएगा, ठीक है। और फाइव में प्लस टू करेंगे तो क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, सीधा सा है। और वी में माइनस टू करेंगे तो आपका टी हो जाएगा और ट्वेंटी टू में से माइनस टू करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। तो ये आपका क्या बन गया, G seven T twenty. G seven T twenty कौन सा है, जी सेवन टी ट्वेंटी आपका पहले वाला ही है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सीरीज है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, मिक्स सीरीज, ये इनसे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, तो इसलिए मैंने करा दिया। बाकी अभी सीरीज स्टार्ट है आपकी जो ये टू Top 200 Q&A की, बाकी और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको हर एक वीडियो में कवर कराता रहूँगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर डायरेक्शन से है, बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में आते हैं। और यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन मैंने इसलिए लिया है, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर लेफ्ट राइट मुड़ने में बहुत प्रॉब्लम आती है जब क्वेश्चन में बोला जाता है। तो एक बार वीडियो को, इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिएगा, प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। यहाँ पे बोला जा रहा है आकाश 16 मीटर दक्षिण की ओर चलकर बाईं ओर मुड़ जाता है। अब पहले मुझे ये बताइए दक्षिण की डायरेक्शन कौन सी होती है, ये वाली होती है, ठीक है। तो आप आ, आकाश है ना नाम, आकाश को 16 मीटर दक्षिण की ओर चला दीजिए, तो ये हो गया उसका दक्षिण की ओर, और आपने यहाँ से इस बिंदु से यहाँ तक 16 मीटर उसको चला दिया। नेक्स्ट बोला जा रहा है और पाँच मीटर चलता है और उसके बाद बाईं ओर मुड़ता है और पाँच मीटर चलता है। अब मुझे ये बताइए, अगर आप यहाँ पे खड़े हैं और आपका फेस इस डायरेक्शन में है, ठीक है, आपका फेस इस डायरेक्शन में है, तो बाईं ओर कौन सा होगा? तो जो आपका बाईं है, जो आपका बाईं है वो सामने वाला जो खड़ा है उसका दाईं होगा, और जो आपका दाईं है वो उसका बाएं होगा। इसका मतलब जो आपका लेफ्ट है वो उसका राइट होगा और जो आपका राइट है वो उसका लेफ्ट हो जाएगा। अगर अभी भी ये चीज़ समझ में नहीं आई है कि मैं क्या बोल रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको इरेज कर दीजिए जो अभी तक मैंने बोला। आप ये सोचिए कि आकाश इस डायरेक्शन में मुँह करके खड़ा है, ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे खड़े हों तो आपको बोला जाए बाईं साइड में मुड़ो, तो आपका बाईं कौन सा होगा जब आपका फेस इस डायरेक्शन में होगा? आप खुद को खड़ा खड़ा करिए यहाँ पे, तो भाई बाईं यही तो हो जाएगा ना, तो पाँच मीटर ये चला इस डायरेक्शन में, ठीक है, जब वो उस इस डायरेक्शन में मुंह करके खड़ा होगा। अब नेक्स्ट बोला जा रहा है पाँच मीटर चला, इसके बाद वह उत्तर की ओर मुड़ता है, मुड़ जाता है। तो उत्तर की ओर तो सभी को पता है, उत्तर की डायरेक्शन ये होती है, अगर वो यहाँ पे खड़ा है तो उत्तर की यानी कि ऊपर को मुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये सात मीटर चला है, ये भी आपका हो गया यहाँ तक। इसके बाद वह दाईं ओर मुड़कर बारह मीटर चलता है। तो अब मुझे ये बताइए, जैसे आप बैठे हो, बिल्कुल जैसे वीडियो आप देख रहे हो, तो वैसे ही आपको आपका बाईं सॉरी दाईं कौन सा है, आपका राइट साइड कौन सा है, ये ये वाला हो जाएगा। तो इसी डायरेक्शन में आपको मुड़ना है। देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है सात मीटर, इसके बाद वह दाईं ओर मुड़कर बारह मीटर चलता है। तो आपका जो दाईं ओर है ना, जो इस टाइम आप वीडियो देखते टाइम देख रहे हो, आपका दाईं हाथ आप देखो अपना, तो यही आपका दाईं हो जाएगा। और इसलिए मैं बोलता हूं कि जब आप वीडियो देखते हैं ना, फिर क्वेश्चन करते हैं, तो आपका अपोजिट हो जाता है जब फेस इस डायरेक्शन में होता है, बस और कुछ नहीं करना है। जब आ, इस डायरेक्शन में फेस है किसी भी चलने वाले बंदे का, जो इसमें क्वेश्चन में दिया जाता है कैरेक्टर, उसमें आपको बस ये देखना है कि अगर फेस इस डायरेक्शन में है तो आपका उल्टा हो जाएगा, अगर इस डायरेक्शन में है तो आपको पता ही है जैसे आप बैठे हो वैसे ही आपका लेफ्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें वो राइट साइड में मुड़ जाता है, दाएं मुड़ जाता है और बारह मीटर चलता है। उसके बाद वो बारह मीटर चलने के बाद यदि फिर वह बाईं ओर मुड़कर नौ मीटर चलता है, अब फिर बाईं ओर की बात की जा रही है, अगर यहाँ पे वो इस डायरेक्शन में खड़ा है तो आप बताइए बाईं ओर यही तो होगा ना, तो नौ मीटर फिर वो चल देता है, तो यहाँ पे वो अभी आ चुका है। इसके बाद बोला जा रहा है तो वह इस समय चलने के स्थान से कितने दूर है, तो भाई चलना उसने यहाँ से स्टार्ट किया था, अभी यहाँ पे खड़ा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है। बारह तो ये हो गया और पाँच ये हो गया, तो बारह और पाँच कितना हो जाएगा सत्रह, तो सत्रह मीटर की दूरी पर वो खड़ा है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और भी इसी के टाइप के क्वेश्चंस मैं लेके आता रहूँगा। अभी सीरीज स्टार्ट हुई है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर लेंगे, टेंशन मत लीजिएगा। समझ में आते रहे तो लाइक कर दीजिएगा या फिर कमेंट कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए एक ये क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पे बोला है पांचवें क्वेश्चन में, छात्रों की एक कतार में रमेश बाएं से नौवां, अंकुश दाएं से छठवें स्थान पर है। तो सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं और उसमें जो छात्रों में बोला है कि एक कतार में रमेश बाएं से नौवां और अंकुश दाएं से छठवें स्थान पे है, तो रमेश बाएं से आपका नौवां हो जाएगा, ये हमने लाइन ड्रॉ की, और अंकुश दाएं से आपका छठे स्थान पे हो जाएगा। ठीक है, ये तो आप यहाँ तक समझ में आ ही गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। दाएं से छठे स्थान पर हो गया। जब रमेश तथा अंकुश अपने स्थान, स्थान आपस में बदल लेते हैं तो रमेश जो है वो बाएं से पंद्रहवां हो जाता है। ये है इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें। इतना तो आप कर ही लेते कि दाएं से ये अंकुश छठे पे और ये, आ, राम, रमेश यहाँ पे, आ, बाएं से नौवें नंबर पे है। इतना तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सभी बच्चे कर लेते हैं। अब इन्होंने बदल लिया अपने स्थान। जब ये स्थान बदल लेते हैं तो रमेश इसके स्थान पे और ये इसके स्थान पे जब चला जाता है तो यहाँ पे क्या बोला है कि ये, जब ये स्थान बदल लेगा, यानी कि रमेश इस साइड में आ जाएगा और ये अंकुश इस साइड में चला जाएगा, तो रमेश अब बाएं साइड से पंद्रहवें स्थान पे आ गया है। देखिए दोबारा से मैं पढ़ देता हूँ। तो रमेश बाएं से पंद्रहवें, पंद्रहवां हो जाता है। बताएं कि स्थान परिवर्तन के बाद अंकुश दाएं से कौन से स्थान पर है। अब अंकुश का दाएं से पूछ लिया कि कौन से स्थान पर आ गया। भाई ये इधर आया ना, ये इधर आने के बाद में तो इसका ये, ये वाली पोजीशन जो जिस पे अंकुश बैठा था, अब ये वाली पोजीशन इधर से लेके पंद्रहवें नंबर पे है। ठीक है ना, आप समझ गए इस चीज़ को। रमेश इधर गया, अंकुश इधर आया। अब जो रमेश इधर आया तो ये बाएं से पंद्रहवें स्थान पर आ गया। अगर ये पंद्रहवें पे है, अब पूछा अंकुश दाएं से कौन से नंबर पे आएगा, तो बहुत सिंपल होते हैं ये टाइप के क्वेश्चन करना। देखिए आपको क्या करना है, अब आपको पता है अंकुश का स्थान यहाँ से था, ठीक है, और ये अब रमेश का स्थान यहाँ से पता है, तो ये स्थान और इन दोनों को तो प्लस कर लीजिए, छः और पंद्रह को, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको ये फॉर्मूला भी बताया है कि बाएं से रमेश का क्रम स्थानों का अंतर और दाएं से अंकुश का प्रथम क्रम स्थान, दोनों को प्लस करके, यानी कि आप ऐसे भी कर सकते हैं कि पंद्रह में से सीधे सीधे नौ माइनस करके, यानी कि पंद्रह में से ये ये वाला नौ माइनस कर दीजिए, ठीक है, पंद्रह में से, और जो भी आए फिर उसमें सिक्स प्लस कर दीजिए, या तो आप ऐसे कर लीजिए, या फिर जो मैं आपको बता रहा हूँ सीधा सा इन दोनों को प्लस करिए और इसको माइनस कर दीजिए, तो आपका ये वाला स्थान आ जाएगा। ये कैसे आएगा ये एक बार और समझ लीजिए। भाई ये वाला स्थान, अब ये जो रमेश बैठा है ना, ये इसी स्थान पे बैठा है, तो इसका मतलब हमें पूरी की पूरी लाइन का नंबर पता चल गया। ये इधर से और इधर से पूरा का पूरा एक सीरीज हमें पता चल गई। तो छः और पंद्रह को प्लस कर लेंगे, ठीक है भाई, और इसमें से आप क्या करेंगे, बस नाइन को माइनस कर देंगे, ठीक है। ये इन दोनों को प्लस करना है, इसको माइनस करना है। आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा, क्योंकि फिर ये वाला स्थान बच जाएगा आपका, इधर से वो भी, इधर से नहीं, क्योंकि ये वाला तो हमने हटा देंगे, इधर वाला तो इधर से ये वाला स्थान बच जाएगा, ठीक है। अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं आपको बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो में फिर से कवर करा दूंगा या फिर इस तरीके के और क्वेश्चन करा दूंगा। नेक्स्ट आपका सिटिंग अरेंजमेंट से एक क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला जा रहा है और इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है पांच लड़के वृत्ताकार घेरा बनाकर खड़े हैं, राजेश, महेश और सुरेश के बीच है। जो राजेश है वो महेश और सुरेश के बीच है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले राजेश को जहाँ पे भी रखूँगा वो महेश और सुरेश के बीच में आएगा। अब एक चीज़ यहाँ पे आती है कि महेश इस साइड बैठा है या इस साइड बैठा है, ये अभी डिसाइड नहीं है। तो इस साइड में सुरेश भी हो सकता है और इस साइड में महेश भी हो सकता है, तो ये अभी डिसाइड नहीं है, ठीक है। बट इन दोनों के बीच में राजेश है, ये तो कन्फर्म है। यहाँ पे बोला जा रहा है महेश और सुरेश के बीच में है। नेक्स्ट बोला गया आलोक राज, रजत के बाईं ओर है। आलोक जो है वो रजत के बाईं ओर है। तो यहाँ पे देखिए रजत का भी अभी स्थान फिक्स नहीं है, तो अभी इसको हम नहीं लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे बोला महेश आलोक के बाईं ओर है, तो अगर महेश को मैं यहाँ पे बैठाता हूँ तो इसके बाद ही ये महेश जो है आलोक के बाईं ओर आएगा। तो आलोक अगर यहाँ पे बैठा है और ये यहाँ पे आ जाएगा। और फिर यहाँ पे ये भी बोला गया था कि आलोक जो है, आलोक वो रजत के बाईं ओर है, तो रजत अगर यहाँ पे बैठा होगा ये तभी इसकी बाईं ओर में आ पाएगा। तो पूरी कंडीशन ही मतलब सोल्व हो गई आपकी। यहाँ पे आप देख रहे होंगे, देखिए एक बार और दोबारा से मैं पढ़ देता हूँ इसको, ठीक है, अच्छे से समझ में आना चाहिए। आलोक रजत के बाईं ओर है, देखिए इसका ये बाईं कौन सा होगा, ये वाला होगा, तो रजत ये हो गया और आलोक जो है वो रजत के बाईं ओर है, तो ये आलोक यहाँ पे आ गया। फिर यहाँ पे बोला महेश आलोक के बाईं ओर है, तो जो महेश है वो आले आलोक के बाईं ओर है। तो अभी मैंने बताया था आपका महेश और सुरेश का स्थान फिक्स नहीं है अभी, तो ये फिक्स हो गया क्योंकि इसका बाईं ओर अगर इधर आता है तो तभी ये महेश यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो महेश आलोक के बाईं ओर है तो ये इस डायरेक्शन में आएगा बाईं ओर। अगर ये यहाँ पे बोलता कि दाईं ओर होगा तो फिर ये गलत हो जाता, ठीक है, यानी कि इस डायरेक्शन में लाना पड़ता, तो ये फिर शायद ये यहाँ पे आता, बट अभी यहाँ पे बोला कि बाईं ओर है, आलोक के बाईं ओर है महेश, तो महेश यहाँ पे आएगा, सुरेश यहाँ पे आएगा, रजत यहाँ पे हो गया, तो सबके स्थान फिक्स हो गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला है बताएं कि राजेश के ठीक दाईं ओर कौन है। देखिए राजेश के जो ठीक दाईं ओर है वो कौन है, वो महेश है, ठीक है। राजेश जो है, राजेश के ठीक बाईं ओर, सॉरी दाईं ओर, तो दाईं ये हो जाएगा, तो ये महेश हो जाएगा, तो यहाँ पे महेश यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है भाई। तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। देखिए अभी सिटिंग अरेंजमेंट के जो क्वेश्चन है वो UP POLICE में भी आ सकते हैं और RPF एसआई में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। CONSTABLE में भी शायद पूछ लिया जाए तो थोड़ा सा तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से हम बैठाते हैं। यहाँ पे जो फेस होता है, अगर कभी बोला जाए वृत्ताकार घेरा, तो उसमें हम मानते हैं कि अंदर को फेस है सभी के, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो उसी के हिसाब से मानिएगा कि जब अंदर को फेस होगा तो ये कौन सा लेफ्ट होगा और कौन सा राइट होगा। इसी तरीके से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका एक वेन डायग्राम से। इसमें बोला जा रहा है निम्नलिखित आरेखाओं में से किसके द्वारा स्तनधारियों, गायों और कौवों को प्रदर्शित किया गया है। तो यहाँ पे क्या है, आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं वेन डायग्राम के। सबसे पहले जब भी आप वेन डायग्राम का क्वेश्चन करते हैं उसमें आपको एक चीज़ को ध्यान देना होता है। जैसे यहाँ पे बोला स्तनधारी, गायों और कौवों के बीच में, तो आप इनके बीच में रिलेशन देखिए कि सबसे पहले रिलेशन किस किस के बीच में बन सकता है। देखिए गाय एक स्तनधारी है और कौवा एक पक्षी है, तो इसका मतलब इन दोनों के बीच में तो रिलेशन बन सकता है, बट कौवा एक अलग ही हो गया, तो इसके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं बन सकता। तो इसका मतलब आपको एक वेन डायग्राम तो ऐसा शो करना है जिसमें अलग शो किया गया हो और दो को रिलेट करके बनाना है। तो ये तो तीनों को ही अलग शो कर रहा है, ये तो अलग थलग कर रहा है तीनों को ही, तो ये वाला तो राइट कभी नहीं हो सकता। फिर इस ऑप्शन पे मुझे मतलब है कि ये राइट हो सकता है, तो इसको बाद में देखेंगे। ये कभी नहीं हो सकता क्योंकि सिर्फ ये दो को ही शो कर रहा है। ये तीसरे वाला है आपका, ये कुछ वाली कंडीशन को शो कर रहा है, तो ये भी कभी राइट नहीं हो सकता। तो वैसे ही आपको ऑप्शन बी आ गया। अब इसको सेटिस्फाई भी कर लेते हैं। इसमें मैंने बोला कि एक वेन डायग्राम होना चाहिए अलग से, तो कोवे वाला जो वेन डायग्राम है आपका ये वाला, ये अलग शो हो रहा है, तो बिल्कुल सही है, ये तो आपका बन गया ये वाला। अब यहाँ पे बोला गया है कि आरेखा से किसके द्वारा स्तनधारी और गाय, देखिए एक गाय जो है वो स्तनधारी है, तो इसका मतलब गाय, सभी गायें स्तनधारी होगी, तो यहाँ पे आपका ये इस तरीके से कवर हो जाएगा। पहले वेन डायग्राम गाय का होगा, फिर उसके ऊपर को स्तनधारी का, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका कथन निष्कर्ष से, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है सभी बोतलें जार हैं, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, सबसे पहले बोतल का एक वेन डायग्राम बनाएंगे, जैसे आपने बना लिया, और सभी के सभी बोतल जार हैं, तो इसका मतलब ये वाला इसके ऊपर को वेन डायग्राम आ जाएगा जार वाला, ठीक है, सभी बोतलें जार हैं। दूसरी में बोला जा रहा है, दूसरी लाइन में कुछ जार ग्लास हैं, तो यहाँ पे हल्का सा आप जार वाले में कट लगाएंगे और कुछ जार आपके गिलास हो जाएंगे, तो ये भी आपका बन गया है दूसरे वाली लाइन भी, ठीक है, कुछ जार ग्लास है, तो ये भी आपने बना लिया। तीसरा है कि कोई ग्लास बाउल नहीं है, तो देखिए ग्लास और बाउल के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, बात ध्यान से सुनिएगा, ग्लास और बाउल की बात की जा रही है और तीसरी चीज़ की बात नहीं की जा रही है, तो कोई ग्लास बाउल नहीं है, तो आपने बाउल वाला वेन डायग्राम जो है वो अलग बना दिया और गिलास में उसको शो नहीं किया है, ठीक है।
तो ये बिल्कुल आपका तैयार है वेन डायग्राम बन के। इसमें निष्कर्ष देख लेते हैं, अब निष्कर्ष हमारे निकलते हैं या नहीं निकलते हैं। कोई बाउल जार नहीं है, तो बाउल और जार के बीच में कोई रिलेशन बोला गया, कोई बात बोली गई, नहीं बोली गई, तो यहाँ पे ये कहना भी गलत होगा कि कोई बाउल जार नहीं है। अगर किसी के भी बीच में कोई बात नहीं बोली जाती है, ना तो हम उसमें कोई नहीं वाला रिलेशन निकाल सकते और ना ही कोई है वाला रिलेशन निकाल सकते, ठीक है, कुछ कंडीशंस को छोड़ करके, वो मैं आपको बीच बीच में बताता रहता हूँ और पूरा सेपरेट चैप्टर वाइज भी बता रखा है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोज़ के मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो ये हो गया आपका, यानी कि पहले वाला तो नहीं हो सकता। दूसरे वाला, कुछ ग्लास बोतलें हैं, तो ग्लास और बोतलें के बीच में कोई रिलेशन बताया गया नहीं बताया गया है। अगर यहाँ पे ये बोला जाता, ध्यान से सुनिएगा, कि कुछ बोतलें गिलास हैं, अगर ये बोला जाता कि कुछ बोतलें गिलास हैं तो उस कंडीशन में कुछ जार गिलास हो जाते, ऑटोमेटिक ही कुछ जार गिलास हो जाते। बट अभी क्या बोला गया है कि कुछ जार गिलास हैं, कुछ जार गिलास हैं, तो इस कंडीशन में ऑटोमेटिक बोतलें नहीं हो सकती हैं, कुछ बोतलें गिलास नहीं हो सकती हैं, तो दूसरे वाला भी आपका गलत हो जाएगा। तो इसका मतलब कोई सा भी इसमें से निष्कर्ष नहीं निकलता है, तो नन ऑफ दीज आपको राइट आंसर लगाना है। आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यह विश्व ना तो अच्छा है और न ही खराब, प्रत्येक व्यक्ति अपनी दुनिया का निर्माण स्वयं करता है। तो इसका मतलब इससे आप क्या समझते हैं कि इस दुनिया में अच्छे लोग भी हैं और ख़राब लोग भी हैं, तो और इस व्यक्ति जो व्यक्ति रहते हैं यहाँ पे अपनी दुनिया का निर्माण खुद ही करते हैं। तो निष्कर्ष क्या है इसके, कुछ लोग को यह, अ, लोगों को यह विश्व काफ़ी अच्छा लगता है। तो बिल्कुल यही बात तो यहाँ पे बोली जा रही है कि ये, यह विश्व तो या न तो अच्छा है और न ही ख़राब है। तो इसका मतलब कुछ लोगों को तो अच्छा लगता है और कुछ को ख़राब लगता है, ठीक है, क्योंकि ख़राब भी नहीं है और ये अच्छा भी नहीं है कथन के अकॉर्डिंग। फिर दूसरे में बोला जा रहा है कि कुछ लोगों को यह विश्व काफ़ी ख़राब लगता है, तो बिल्कुल हो सकता है क्योंकि यहाँ पे कंडीशन दोनों है, अच्छा लगने वाली भी और ख़राब लगने वाली भी, तो दोनों निष्कर्ष आपके राइट हो जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर नाइन के निष्कर्ष दोनों राइट हो जाएंगे, यही आपका राइट आंसर बन जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही है ना, अगर पसंद आ रही है तो नाइस सा एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिए। और अभी मैं आपके लिए कुछ और भी क्वेश्चंस लेके आया हूँ, उनका आंसर भी दीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन के बाद में देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है, मुंबई और औरंगाबाद जल्दी पहुंचने के लिए विमान से जाइए। यानी कि मुंबई से अगर आपको औरंगाबाद जाना है तो विमान से जाइए, एक आपको एडवाइस दी जा रही है, ठीक है। तो पूर्व धारणा क्या है इसमें, मुंबई और औरंगाबाद विमान से जुड़ा जुड़े हैं, तो मुंबई और औरंगाबाद विमान से जुड़े होंगे तभी आपको ये कोई बोलेगा कि आप औरंग मुंबई से औरंगाबाद विमान से जाइए, तो पहला आपका राइट हो जाएगा, तो विमान से जुड़े हैं, ये कंफर्म है।
दूसरे वाला है मुंबई से औरंगाबाद जाने के लिए और कोई साधन नहीं है, तो ये कहना गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कथन में सिर्फ इतनी बात बोली गई है कि मुंबई से औरंगाबाद जल्दी पहुँचने के लिए विमान से जाइए। यहाँ पे ये नहीं बोला गया कि कोई भी साधन नहीं है, तो साधन हो सकते हैं, ऐसे किसने मतलब ये कंफर्म नहीं कर सकते कि और साधन नहीं है। तो यहाँ पे जल्दी पहुँचने की बात की जा रही है, तो इसका मतलब ये वाला रॉन्ग हो जाएगा, पहले वाला राइट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है आपका दोस्तों, एक मिरर इमेज का। ठीक है, आप इसको वाटर इमेज भी बोल सकते हैं क्योंकि नीचे का अगर आप रखा मिलता है मिरर, आप बोलते हैं उसको वाटर इमेज, और या फिर आप इसको हमेशा वाटर इमेज भी, सॉरी मिरर इमेज ही बोल सकते हैं क्योंकि मिरर नीचे रखा तो उसको वाटर इमेज बोल देते हैं, साइड में रखा है तो उसको हम मिरर इमेज बोल देते हैं। तो यहाँ पे नीचे दिए गए आकृति के दर्पण में देखने पर उसका दर्पण प्रतिबिंब कैसा बनेगा ये आपको बताना है। मैंने आपको एक बहुत अच्छी सी सिंपल सी ट्रिक बताई है, सारा आप एकदम से कर लेंगे। जब भी यहाँ पे मिरर रखा होगा आपको चेक करना है कि इसके पास में कौन है, क्या चीज़ें हैं और दूर कौन सी चीज़ें हैं। तो पास में है ये चोंच वाली और दूर है ये दो डबल वाली, यानी कि इस त्रिभुज के दो भुजा तो ऊपर की तरफ है और एक नीचे की तरफ है। तो आप बिल्कुल एक सेम ऐसी ही भुजा बनाएंगे जो कि इस मिरर के पास में रहेगी चोंच, और ये दो जो बड़ी जो दो दूसरी भुजाएं हैं ये रहेगी दूर। तो आपको सबसे पहले तो ये कंफर्म होना चाहिए कि मेरी भुजा जो बनने वाली है वो कुछ इस तरीके की बनेगी। तो ये तो तीनों सॉरी चारों की चारों ही वैसी है, तो ठीक है भाई, ये तो हमारा का, काम नहीं कर पाया। नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा है, यहाँ पे लिखा है एस, यहाँ पे थ्री, कट कर दीजिए। डायरेक्शन चेंज नहीं होती है किसी भी कंडीशन में, ये आपका चेंज हो चुका है, इसको कट कर दीजिए। फिर अगर मैं इन दोनों की बात करूं कि इन दोनों में से कौन सा राइट आंसर रहेगा, देखिए दो तो मेरे कट चुके हैं ना, बचे कितने, दो। अब इन दोनों में से आपको राइट आंसर चूज करना है। यहाँ पे देखिए, अब फिर मैं मिरर पे आता हूँ, मिरर के पास में इस डायरेक्शन में एक निकला हुआ है एस का थोड़ा सा ये पोर्शन, ठीक है। तो आपको डायरेक्शन चेंज नहीं होगी। अगर ये एस का इस डायरेक्शन में निकला है ये थोड़ा, तो इसी डायरेक्शन में फिगर में होना चाहिए। तो इसमें तो भाई इस डायरेक्शन में जा रहा है, वैसे भी ये रॉन्ग है, तो ये इस डायरेक्शन में है, तो आपका ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। तो आप ये छोटी-छोटी चीज़ों को पकड़ के क्वेश्चंस को कर सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ पे पूरा लिख दिया है, इसको पढ़िए। दर्पण ए बी की स्थित आ, से यह स्पष्ट है कि आकृति के नीचे दर्पण स्थित है। दर्पण जब वस्तु के नीचे हो तो वस्तु के नीचे, नीचे का भाग ऊपर और ऊपर का भाग नीचे आ जाता है। आप इस चीज़ को ऐसे भी बोल सकते हैं, बस ये थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजिंग लगता है क्योंकि कई बार जब एग्जाम में बैठे होते हैं उस टाइम पे ऊपर नीचे का भाग समझ में नहीं आता है। जो चीज़ मैंने बताई आपको कि दर्पण के जो चीज़ पास में है पास में रहनी चाहिए, दूर में है दूर रहनी चाहिए, बस उसे आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो बहुत ही आसानी से कर लेंगे, ठीक है। और दाएं तथा बाएं भाग का कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, इस पॉइंट को आप ध्यान से सुनिए कि जो दाएं रख है तो दाएं ही रहेगा, वो बाएं नहीं आएगा, ठीक है ना। तो दाएं बाएं का फर्क कोई नहीं पड़ता है। हमेशा प्रश्न आकृति में एक काल्पनिक रेखा खींची, खींची है ताकि वह स्पष्ट है कि हो सके कि कितना कौन सा भाग नीचा है और कितना भाग ऊपर है, यानी कि बीच में खींचने के बाद में पता चल जाता है कि ऊपर का भाग है नीचे का भाग है। तो आप किसी भी तरीके से करिए, आकृति के क्वेश्चंस जो होते हैं मिरर इमेज वाले, ये हार्ड नहीं होते हैं, ठीक है ना, बहुत सिंपल होते हैं, बस थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है। चलिए अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछता हूँ और इन क्वेश्चंस का आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। यहाँ पे ये पहला, दूसरा, तीसरा, आप इनका आंसर भी मिल जाएगा आपको, टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा। इनके आंसर इसी Pdf में मैंने दे दिए हैं। ये Pdf आप डाउनलोड कर लीजिएगा, कहाँ से, टेलीग्राम से। टेलीग्राम पे जाइएगा अभी, टेलीग्राम पे जाने के बाद आपको क्या सर्च करना है, टॉपिक स्टडी, और जो भी सबसे ऊपर लिंक आएगा वहाँ पे जाके क्लिक करके ज्वाइन करके Pdf डाउनलोड कर सकते हैं आप। कोई भी रीजनिंग की, मैथ की, ऑनलाइन टेस्ट की, कोई भी करंट अफेयर की सारी वीडियोस Pdf वहाँ पे अपलोडेड हैं। तो ये क्वेश्चंस हैं, आशा करता हूँ कि आपने देख लिए होंगे। और ये आपका थ्री और फोर भी है, थ्री वाले का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जैसे भी आपको ट्राई करना है, टाइम में आपको पूरा प्रॉपर दे दिया, मैं नहीं रोक सकता। तो बहुत ही अच्छी बात ये बोली गई है, आशा करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ताकि मुझे नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको ये ना सोचना पड़े कि आपके लिए कितने क्वेश्चन रखूँ, कितने अच्छे क्वेश्चन लेके आऊँ, फटाफट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कलेक्ट हो जाएं, क्योंकि जब भी किसी काम को करते हैं तो मोटिवेशन बहुत ज़रूरी होता है। आशा करता हूं कि आप हमेशा मोटिवेट करते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को देखने बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।